Chat GPT, ये नाम कौन नहीं जानता। Chat GPT एक कमाल का एआई पावर्ड टूल है जिसकी हेल्प से आप अमेजिंग कंटेंट तो क्रिएट कर ही सकते हो, प्लस आप अपने क्वेश्चंस के आंसर्स भी ले सकते हो। ये टूल बिल्कुल रियल ह्यूमन की तरह आपसे चैट करता है। आज के इस वीडियो में हम SEO optimized content chat GPT की हेल्प से क्रिएट करना सीखेंगे। फिर चाहे आप एक ब्लॉगर हैं, एक वर्डप्रेस डेवलपर हो या आप एक कंटेंट राइटर हो, Chat GPT की हेल्प से आप high quality content within a few minutes create भी कर सकते हो। कॉपीराइट फ्री कंटेंट होगा, प्लेजरिज्म फ्री कंटेंट होगा, जिसकी हेल्प से आपकी वेबसाइट की विजिबिलिटी गूगल पे या अदर सर्च इंजन्स पे बहुत अच्छे से इंप्रूव हो जाती है। तो भाई हम क्यों इतने घंटे बर्बाद करते हैं Keyword Research में, आउटलाइनिंग में, स्क्रिप्ट राइटिंग में, जब Chat GPT जैसा टूल हमारे पास है। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे आना हुआ है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। एट द एंड अगर वीडियो काम का लगे तो लाइक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे Chat GPT. सबसे पहली वेबसाइट आपको दिखाई देगी openai dot com, इस पर क्लिक कीजिए। नाउ यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा try chat GPT, let's click on it. New tab में आप यहाँ पर या तो एक नया अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, या ऑलरेडी अगर आपके पास अकाउंट है तो आप उसमें लॉगिन भी कर सकते हो। नाउ अब डायरेक्टली आपको यहाँ पर आकर के अपनी क्वेरी टाइप नहीं करनी है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपको Chat GPT का पोटेंशियल ही नहीं मालूम है, आपको नहीं मालूम है एक्चुअल में क्या कमांड दी जाए जिससे आपको रिलेवेंट रिजल्ट ये जनरेट करके देगा। तो यहाँ पर हम एक एक्सटर्नल गूगल एक्सटेंशन यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है AIPRM। आपको सिंपली जाना है गूगल पे और यहाँ पर हम टाइप करेंगे AIPRM। ये गूगल का एक फ्री एक्सटेंशन है। सबसे पहला यूआरएल आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करते हैं। इस एक्सटेंशन की हेल्प से आप ऑर्गेनाइज्ड वे में कंटेंट जनरेट करवा सकते हो Chat GPT की हेल्प से। तो यहाँ पर ये वाला एक्सटेंशन हम इंस्टॉल कर लेंगे। ऐड टू क्रोम पे आपको क्लिक करना होता है and add extension, that's it. Okay ना जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करोगे Chat GPT की स्क्रीन पे कुछ इस तरह से दिखाई देगा। आप यहाँ पे देखो Chat GPT वाला पेज है chat dot openai dot com, but यहाँ पर अब काफी सारे आपको और भी ऑप्शंस दिखाई देते हैं। अब हमें ब्लॉग पोस्ट के लिए टाइटल्स जनरेट करना है, बिकॉज हमें नहीं मालूम है एक्चुअल में कि भाई टाइटल क्या होना चाहिए हमारे ब्लॉग पोस्ट के लिए। हमारा निश तो डिसाइडेड है बट टाइटल नहीं मालूम है। तो यहाँ पे सबसे पहला काम क्या करना है, टॉपिक में हम चूज करेंगे कॉपीराइटिंग और स्क्रॉल डाउन आपको कर लेना है। ये एक ऑप्शन आपको मिल जाता है ब्लॉग पोस्ट टाइटल जनरेटर, इस पर आप क्लिक कीजिए तो यहाँ पर ये आपको सेलेक्टेड दिखाई देगा। अब आउटपुट लैंग्वेज क्या होनी चाहिए, कंटेंट आप राइट करवाना चाहते हो वही किस लैंग्वेज में होगा, इंग्लिश में होगा, गुजराती में होगा। यहाँ पे ऑलमोस्ट काफ़ी सारी लैंग्वेजेस अवेलेबल हैं, जितनी भी दुनिया में लैंग्वेजेस सब अवेलेबल है, इवन हिंदी, उर्दू, नेपाली सब कुछ अवेलेबल है। आप चाहो तो हिंदी में भी कंटेंट यहाँ पे जनरेट करवा सकते हो। तो फिलहाल एक काम करते हैं, हम यहाँ पर इंग्लिश में ही कंटेंट जनरेट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे टोन आती है, राइट now emotional available है और डिफॉल्ट। अगर आप और भी टोन यूज करना चाहते हो जैसे फ्रेंडली टोन वगैरह है तो फिर आपको अपग्रेड करना पड़ेगा प्रीमियम वर्जन में, जो मैं आपको स्टार्टिंग में तो रेकमेंड नहीं करूंगा। नाउ अब यहां पर आप अपना कीवर्ड टाइप कर दो, जैसे फॉर एग्जांपल हेल्दी लाइफस्टाइल मान लेते हैं, ये मेरा निश है, हेल्दी लाइफस्टाइल के बारे में लिखना चाहता हूं। तो मुझे Chat GPT से टाइटल्स चाहिए मेरे ब्लॉग पोस्ट के लिए। हम एंटर पुश करेंगे सो, अभी राइट now हम यहाँ पे देख सकते हैं काफी सारे टाइटल्स Chat GPT ने जनरेट करके दे दिए हैं। अब इनमें से कौन सा टाइटल हमें चूज करना है जिसकी हेल्प से हमारा ब्लॉग पोस्ट गूगल पे रैंक हो सके, वो भी तो हमें चेक करना पड़ेगा ना। हम कैसे डिसाइड करेंगे इन 10 टाइटल में से कौन सा टाइटल बेस्ट है। तो हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं गूगल कीवर्ड प्लानर, जो गूगल की तरफ से 100% free of cost tool है। एक काम कीजिए, सबसे पहले यहाँ पे ये सारे 10 के 10 टाइटल्स हम कॉपी कर लेते हैं। इसके बाद गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे सर्च करते हैं गूगल कीवर्ड प्लानर। नाउ यहाँ पे या तो फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक कर सकते हो या फिर ये सेकंड वाला यूआरएल आ रहा है, इस पे भी क्लिक करोगे। गो टू कीवर्ड प्लानर पे क्लिक कर लेते हैं और आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे हमें जाना होता है डिस्कवर न्यू कीवर्ड्स पे और जितने भी कीवर्ड्स आपने Chat GPT से कॉपी कर रखे हैं, कीवर्ड यानी कि जो टाइटल्स आपने कॉपी कर रखे हैं, उन टाइटल्स को आप यहाँ पर पेस्ट कर दोगे। एक टाइटल ऐसा है जिसमें 80 से ज़्यादा कैरेक्टर्स हैं, तो उसे फिलहाल हम यहाँ से हटा देते हैं। ओके, सो टोटल हमने 9 टाइटल यहाँ पे पेस्ट किए हैं। इसके बाद गेट रिजल्ट्स पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर अभी अगर आप गौर करोगे एवरेज मंथली सर्चेस, देखो हर एक टाइटल की जो मंथली सर्च है मैक्सिमम 10 है, मतलब 10 से ज़्यादा लोग किसी भी टाइटल को सर्च ही नहीं करते। तो ये टाइटल्स हमारे काम के नहीं हैं। हम वापस चलते हैं Chat GPT के स्क्रीन पे और यहाँ पे से कमांड देंगे give me some better blog post titles. ठीक है, अब देखो ये फिर से रिजल्ट जनरेट करना शुरू कर देगा। अब जो नए ब्लॉग पोस्ट टाइटल हैं इन्हें हम यहां से कॉपी कर लेते हैं। वापस चलते हैं कीवर्ड प्लानर पे। ऊपर यहां पर देखो ये सारे कीवर्ड्स दिए हुए हैं, इस पर आप क्लिक करोगे। प्रीवियस सभी कीवर्ड्स को हम यहां से हटा देंगे और न्यू टाइटल्स को हम यहां पे पेस्ट करते हैं। जो रेड मार्क्ड है उन्हें हटा देंगे and then after again get results पे क्लिक करेंगे और चेक करते हैं भाई एवरेज मंथली सर्चेस वॉल्यूम कितना आता है। तो अभी आप यहां पर देखो अब जो कीवर्ड्स बेसिकली हमारे टाइटल में है उनका सर्च वॉल्यूम कितना है। इसमें से कुछ टाइटल ऐसे हैं जिसमें माइंड कीवर्ड आता है और माइंड कीवर्ड की एवरेज मंथली सर्चेस कितनी है, 10,000 से 1 लाख पर मंथ। वहीं बॉडी की 1 लाख से 1 मिलियन तक मंथली सर्चेस हैं। बॉडी लोशन ऑलमोस्ट 10,000 से 1 लाख बार महीने में सर्च किया जाता है। इसी तरह से और भी काफी बढ़िया बढ़िया यहाँ पे कीवर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे, प्लस उनका एवरेज मंथली सर्च वॉल्यूम भी आप देख सकते हो। तो यहाँ से कोई भी आप एक ऐसा कीवर्ड चूज करोगे जो आपके ब्लॉग पोस्ट से रिलेटेड हो सकता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे चूज करते हैं बॉडी लोशन, लेट्स से ये वाला हम यहाँ पर कीवर्ड चूज करेंगे तो सिंपली इसे आप सेलेक्ट करोगे और इसके बाद यहां से हम कॉपी कर लेते हैं। ठीक है, ये हमने कॉपी कर लिया। अब वापस आते हैं अपने Chat GPT टूल पे और यहां पर एक न्यू चैट स्टार्ट करेंगे। ओके, ये हमारा न्यू चैट विंडो आ गई है। अब सबसे टॉप पे पहले हमने कॉपी राइटिंग चूज किया था, अब यहां पे आप चूज करोगे SEO।
ठीक है, SEO चूज करने के बाद ये सारे रिजल्ट्स फिल्टर आउट हो जाते हैं और आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा human written 100% unique SEO optimised article. इसे आपको चूज कर लेना है और यहाँ पर यह सेलेक्ट हो जाता है। अब हम यहाँ पर बेसिकली क्या करेंगे, Chat GPT को कमांड देंगे, please write a blog post on the topic body lotion, enter push कर दो। अब देखो शानदार ब्लॉग पोस्ट आपके लिए यहाँ पे ये लिखना शुरू कर देगा। टाइटल के साथ में हेडिंग वगैरह सब कुछ रहेगा। इवन जहां पर भी लिस्टिकल्स की जरूरत पड़ने वाली है तो वो भी ये मेंशन करके देगा। सो यहाँ पर आप देखो कितना प्रॉपर तरीके से इसने कंटेंट जनरेट किया है। AIPRM extension की सबसे खास बात यह है कि जो भी कंटेंट यहाँ पे जनरेट होता है प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड मैनर में होगा। आप देखो सबसे ऊपर एक छोटा सा इंट्रोडक्शन आया, उसके बाद टेबल ऑफ कंटेंट्स भी यहाँ पर आ गया, फिर हर एक पॉइंट को प्रॉपर तरीके से अलग-अलग नंबरिंग के साथ एक्सप्लेन किया जा रहा है। इंट्रोडक्शन आ गया, then what is body lotion, benefits of using body lotion, इसमें भी कई सारे पॉइंट्स में इस पूरे के पूरे पैराग्राफ को डिवाइड किया गया है और 4 पर आकर के ये रुक गया because इसकी राइट करने की एक लिमिट है। तो हम एक काम करते हैं, यहां पर इससे कहेंगे भाई keep writing, okay, and then enter push कर देते हैं। तो यहां पर देखो 4.2 पॉइंट इसने स्टार्ट कर दिया है, मतलब जो हमने ऑलरेडी ऊपर कंटेंट से जनरेट करवाया है वही ये फिर से कंटिन्यू कर देगा 4.2, 4.3 and so on. So well इसने काफी बड़ा ब्लॉग पोस्ट यहाँ पे ऑलमोस्ट राइट कर दिया है। इसी तरह से आप कंटिन्यू से राइट करवाते जाना। अब हमारे पास कंटेंट तो रेडी हो गया, बट डायरेक्टली इस कंटेंट को हम अपने ब्लॉग पे पब्लिश नहीं करेंगे बिकॉज ये डुप्लीकेट कंटेंट भी हो सकता है या इसमें कोई प्लेगरिज्म इशू तो नहीं है। तो हम एक काम करेंगे, इस पूरे के पूरे कंटेंट को यहाँ से पहले कॉपी कर लेते हैं, जितना भी कंटेंट हमने यहाँ पे जनरेट करवाया है। सो लेट्स से 4 पॉइंट तक मैं इसे कॉपी करूंगा। इसके बाद आपको सिंपली गूगल पे जाना है और यहाँ पे आप टाइप करोगे प्लेगरिज्म चेकर। ओके, सबसे पहला टूल आपको दिखाई देगा स्मॉल SEO टूल्स, या तो आप इसे चूज कर सकते हो या फिर आप सेकंड वाले लिंक को भी चूज कर सकते हो। तो यहां पर हम सेकंड वाले ऑप्शन पे जाते हैं, duplichecker dot com. ओके, और जो भी कंटेंट हमने कॉपी कर रखा है उसे हम यहां पर पेस्ट कर देंगे। आपको ध्यान देना है मैक्सिमम 1000 वर्ड्स की लिमिट है पर सर्च, तो आप चाहो तो और भी जो रिमेनिंग कंटेंट है उसे भी यहां से कॉपी कर लेना और फिर उसे भी हम पेस्ट कर देंगे प्लेगरिज्म चेकिंग के लिए। सो, इसे भी हमने यहाँ से कॉपी कर लिया and we can paste it over here. Okay, so as I can see total 1120 words हो चुके हैं। मुझे कुछ पॉइंट्स यहाँ से हटाने होंगे। सिक्स्थ पॉइंट को चलो हटा देते हैं अभी फिलहाल।
अभी ठीक है, 968 वर्ड्स हैं। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर I am not a robot captcha है, इसे आप क्लिक कर देना एंड then check plagiarism पे आपको क्लिक कर देना है। कुछ ही सेकंड्स में या कुछ ही मिनट में ये वेबसाइट चेक कर लेगी भाई कि आपके कंटेंट में कहीं कोई डुप्लीकेट कंटेंट तो नहीं है, because duplicate content अगर होगा तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी आपकी वेबसाइट को रैंक करवाने में। सो आप यहाँ पे देख सकते हो स्कैनिंग प्लेगरिज्म ऑलमोस्ट 11% चेकिंग कंप्लीट हो चुकी है और अभी तक अगर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा 7% यूनिक कंटेंट है, 4% डुप्लीकेट कंटेंट ये दिख रहा है। But don't worry, chat GPT की हेल्प से जो डुप्लीकेट कंटेंट है उसे हम दोबारा फिर से रीराइट करवाएंगे ताकि 100% यूनिक कंटेंट हमें मिल सके। सो फाइनल रिजल्ट हमारे सामने आ चुका है और आप यहाँ पे देख सकते हो 18% प्लेगरिज्म है, मतलब 18% डुप्लीकेट कंटेंट है और 82% ये यूनिक है। सो 18% जो डुप्लीकेट कंटेंट है हमें उसे भी फिक्स करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रेड कलर से ऑलरेडी मार्क्ड है, ये डुप्लीकेट कंटेंट हो सकता है, ये भी डुप्लीकेट कंटेंट है। इसके साथ ही काफ़ी सारा और भी कंटेंट यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे ये वाली लाइन है, ये भी डुप्लीकेट है। तो चलो इन्हें फिक्स कैसे करना है वो भी हम सीख लेते हैं। सबसे पहले आप एक काम करोगे, जो भी डुप्लीकेट कंटेंट है जो रेड कलर से मार्क्ड है, आप राइट क्लिक करोगे, उसे कॉपी कर लो। अब हम चलते हैं chat GPT पर। ना यहाँ पर हम इसे कमांड देंगे, please rewrite this sentence 100% unique, और जो भी सेंटेंस हमने कॉपी किया हुआ है उसे आप डबल कोट्स में पेस्ट कर दोगे एंड then hit enter. अब ये आपको 100% यूनिक कंटेंट राइट करके देगा इस पर्टिकुलर सेंटेंस का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो one of the benefits of using body lotion is that that that. So ये बेसिकली 100% यूनिक कंटेंट है, इसे आप यहाँ से कॉपी कर लोगे। वापस चलते हैं प्लेगरिज्म चेकर पे और यहाँ पर जो भी कंटेंट ऊपर दिया हुआ है ऑलरेडी हमने यहाँ पे पेस्ट कर रखा था, कौन से वाले लाइन है ये, it helps in keeping the skin hydrated. तो यहाँ पर आपको फाइंड आउट करना होगा, it helps in keeping the skin hydrated, soft and supple. इसे हटा करके हम उस कंटेंट को पेस्ट करेंगे जो 100% यूनिक है और जो हमें chat GPT से मिला है। इसी तरह से एक एक करके जितना भी डुप्लीकेट कंटेंट है यहाँ पर आप यहाँ से कॉपी करते जाओगे और chat GPT पे उसे आप रीराइट करवाओगे। सो, मैंने सभी डुप्लीकेट कंटेंट को दोबारा रीराइट करवा लिया है। एक बार फिर से प्लेगरिज्म चेकर की हेल्प से हम चेक करते हैं अभी भी कोई डुप्लीकेट कंटेंट है तो नहीं। सो, एक बार फिर से प्लेगरिज्म की स्कैनिंग स्टार्ट हो चुकी है। So right now we can see here 100% unique content है, 0% प्लेगरिज्म है, मतलब कोई भी डुप्लीकेट कंटेंट नहीं है। तो यानी कि ये जो ऊपर कंटेंट हमारा है ये 100% यूनिक कंटेंट है। इसे हम सिंपली कंट्रोल ए करके यहाँ से कॉपी करेंगे। अब इस कंटेंट को हम अपने वर्डप्रेस ब्लॉग में या वर्डप्रेस वेबसाइट में पुट करेंगे। तो आपको सिंपली अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में लॉगिन कर लेना है। सो ये है मेरा वर्डप्रेस का डैशबोर्ड। लेफ्ट हैंड साइड पे जाएंगे पोस्ट पे and then we have to click on add new.
ओके, यहाँ पर हम पोस्ट का टाइटल देंगे। तो टाइटल तो हम Chat GPT से बाद में कॉपी करेंगे। जो भी कंटेंट हमने कॉपी किया है अभी तक जो 100% प्लेगरिज्म फ्री है, उस कंटेंट को हमें यहाँ पर पेस्ट कर देना है। सो आप यहाँ पर देखो पूरा का पूरा कंटेंट हमारा पेस्ट हो चुका है, बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड मैनर में है। और टाइटल हम वापस चलते हैं Chat GPT पर और यहाँ से टाइटल अपना कॉपी कर लेंगे। सो ये है वो टाइटल, इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। Okay, and then we can paste it over here. इसके बाद आपको टॉप राइट कॉर्नर पे पब्लिश बटन मिलेगा, सिंपली इस पे क्लिक करके आप इस पोस्ट को पब्लिश कर दोगे। तो यहाँ पर आप देखो पोस्ट पब्लिश्ड है, न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं। So this is how this post look like. इस तरह की पोस्ट दिखाई देती है। अभी हमने सिर्फ पोस्ट राइट ही की है, इसे अब SEO फ्रेंडली भी बनाना है। तो SEO फ्रेंडली बनाने के लिए हमें एक प्लगइन इंस्टॉल करना होगा। वापस चलते हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में और यहाँ पर प्लगइन्स में आप जाओगे, ऐड न्यू पे हमें क्लिक करना है और प्लगइन का नाम है rank math, R A N K M A T H. काफ़ी बढ़िया 100% फ्री SEO प्लगइन है जो आपकी काफ़ी हेल्प करेगा आपके ब्लॉग पोस्ट को ऑप्टिमाइज करने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 1 मिलियन से भी ज़्यादा एक्टिव इंस्टॉलेशंस हैं और ऑलमोस्ट 5 स्टार रिव्यूज़ हैं। सिंपली इंस्टॉल करके इसे आप एक्टिवेट कर लो। Okay, then we can click on skip now. Now यहाँ पर हमें इस प्लगइन को सेटअप करना होगा, तो आप सिंपली स्टार्ट विजिट पे क्लिक करेंगे। ओके, तो यहाँ पर बेसिकली आपसे पूछेगा भाई सोलर पैनल डायग्राम साइट जो डोमेन मेरा है वो क्या है, एक पर्सनल ब्लॉग है या क्या है। तो यहाँ पे मैं इसे पर्सनल ब्लॉग ही चूज करूंगा। आप वेबसाइट का नाम वगैरह यहाँ पे टाइप कर सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ सरकारी रिजल्ट, ठीक है, इस तरह से। एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा मैं यहाँ पर, आ, ये जो वेबसाइट है ना सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम जैसी मैंने वेबसाइट बनाई है, इसका पूरा ट्यूटोरियल मैंने ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पे पहले ही पब्लिश कर दिया है। इस तरह की वेबसाइट आप कैसे बना सकते हो इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, या फिर टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे यहाँ पे आई बटन आ रहा होगा उस पर भी क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हो, जिसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है कि आप सरकारी रिजल्ट जैसी वेबसाइट कैसे बना सकते हो। मेरे पास आपके लिए एक ऑफर भी है। अगर आप वर्डप्रेस ब्लॉग सेटअप करते हो तो नो डाउट आपको डोमेन की और होस्टिंग की जरूरत पड़ेगी। अगर आप होस्टिंगर का एफिलिएट लिंक मेरा यूज करते हो और होस्टिंग परचेज करते हो, कोई से भी प्लान अगर आप परचेज करते हो, तो मैं आपको Elementor Pro प्लगइन जिसका एक्चुअल कॉस्ट 59 डॉलर्स है, एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड करूंगा। तो ऑफर लेने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, जब आप होस्टिंगर से होस्टिंग परचेज करते हो मेरे एफिलिएट लिंक के जरिए, एफिलिएट लिंक आपके स्क्रीन पे आ रहा है, उसके बाद जब आपका पेमेंट कंफर्म हो जाता है तो होस्टिंगर आपको एक कंफर्मेशन मेल भेजता है, उसका स्नैपशॉट आपको मुझे सेंड करना है। कैसे सेंड करोगे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक मैंने फॉर्म का लिंक दिया हुआ है, उसको फिलअप कर दीजिएगा, वहीं पे आपको अपना स्नैपशॉट अपलोड करना है। जैसे ही मैं वेरीफाई कर लूंगा भाई कि आपने मेरा एफिलिएट लिंक यूज किया और होस्टिंग परचेज की है, तो मैं आपको Elementor Pro plugin via email provide कर दूंगा। तो Elementor Pro लेने के लिए सिंपली मेरा एफिलिएट लिंक जरूर यूज करें, जो कि है saddam kassim dot com forward slash Hostinger. वापस आते हैं अपने वीडियो में। तो रैंक मैथ प्लगइन को हमें अब सेटअप करना होगा। बाकी आप देख लेना जो भी डिटेल आपको यहाँ पे फिलअप करनी है वो आप फिलअप करते चलना। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे।
ना यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा connect your Rank Math account. फिलहाल अभी कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद ये प्लगइन आपके लिए साइट मैप्स भी क्रिएट करेगा, इंक्लूडिंग इमेजेस उसमें होगा और जो भी सारे टेक्सोनॉमीज वगैरह होती हैं सब कुछ उस साइट मैप में इंक्लूड कर दी जाएगी। एट लास्ट फिर से सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। ये लास्ट सेकंड ऑप्शन है ऑप्टिमाइजेशन, जो भी डिफॉल्ट ऑप्शन सेलेक्टेड है उसे एज इट इज रहने दीजिए, सेव एंड कंटिन्यू कीजिए। ओके, सो नाउ यहाँ पर आप देखो योर साइट इज रेडी, मतलब हमने प्लगइन प्रॉपर तरीके से सेटअप कर लिया है। अब हमें वापस अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में चलना है, तो ये रहा ऑप्शन। नाउ अब हम जाएंगे वापस अपने पोस्ट पे, तो ये रहा पोस्ट, ऑल पोस्ट पे चलते हैं और इस पोस्ट को जस्ट अभी हमने पब्लिश किया है, एडिट पे क्लिक करेंगे। नाउ जब आप रैंक मैथ प्लगइन इंस्टॉल कर लेते हो तो टॉप राइट कॉर्नर पे आप देखो यहां पर आपको आपके पोस्ट का करंट SEO स्कोर देखने को मिलेगा। अभी राइट नाउ 100 में से सिर्फ 9 है और रेड कलर का है, मतलब हमारा पोस्ट का SEO अच्छा नहीं है, तो हमें अपने पोस्ट का SEO अब बेटर करना होगा। ओके, अब कैसे इंप्रूव करेंगे रैंक मैथ की हेल्प से वो मैं आपको समझा देता हूं। आप सिंपली इस स्कोर पे क्लिक करोगे तो रैंक मैथ का ऑप्शंस आपको दिखाई देगा। नाउ यहां पर आपको रैंक मैथ पहले ही बता देगा भाई कौन-कौन से एरर्स हैं जिन्हें आप फिक्स करते चलोगे तो आपका SEO स्कोर इंप्रूव होता जाएगा। तो सबसे पहला यहां पे आपको एरर दिखाई देगा add the focus keyword to the title. हमने इस टाइटल में कोई फोकस कीवर्ड ऐड नहीं किया है, तो यहां पर देखो एक ऑप्शन फील्ड मिलती है आपको फोकस कीवर्ड। तो अब हमें चेक करना होगा कि हमने एक्चुअल में कौन सा कीवर्ड चूज किया था। वापस चलते हैं Chat GPT पर और यहां पर आई थिंक मुझे देखने को मिलेगा मेरा keyword, I think body lotion he keyword था, राइट। ये रहा बॉडी लोशन। तो इसे हम सिंपली फोकस कीवर्ड वाले बॉक्स में पुट कर देते हैं, बॉडी लोशन, दैट्स इट। इसके बाद एक बार इस पोस्ट को अपडेट कर दो आप। अब आप देखो यहाँ पे SEO स्कोर एकदम से इंप्रूव हो गया, 9 से सीधा 58 आउट ऑफ 100 हो गया और कलर भी येलो हो गया, मतलब काफी हद तक हमने SEO इंप्रूव किया है। और यहाँ पे काफी सारे ग्रीन टिक्स आपको दिखाई देंगे। नाउ अब your content is 960 words long, good job, मतलब हमने अच्छा कंटेंट लिखा है, बड़ा कंटेंट होना चाहिए। इसके बाद एडिशनल पे चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं कुछ और पॉइंट्स हैं जिन्हें हमें फिक्स करना होगा तभी हमारा SEO बेटर हो पाएगा। जैसे कि एक पॉइंट दिया हुआ है, the URL is 119 characters long, consider shortening it. हमारी जो पोस्ट का यूआरएल है काफी बड़ा है, इसे हमें छोटा करना होगा। यूआरएल कैसे छोटा करते हैं, पहले आप इस बॉक्स को यहाँ से बंद कर दो। इसके बाद यहाँ पे देखो छोटा सा एक कॉलम टाइप का आइकन है सेटिंग्स, इस पर आप क्लिक करोगे। नाउ यहाँ पर आपको इस पोस्ट का यूआरएल दिखाई देता है, हम सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और यहां से आप इस यूआरएल को चेंज कर दो। सिंपली आपको छोटा सा यहाँ पे यूआरएल टाइप कर सकते हो, body lotion the ultimate guide, ऐसा कुछ कर देते हैं, बाकी एक्स्ट्रा को रिमूव कर देंगे। ठीक है, तो हमने यूआरएल छोटा कर दिया, शॉर्ट कर दिया है। एक बार फिर से पोस्ट को अपडेट करेंगे ना, वापस इस स्कोर पे क्लिक कर देते हैं। ओके, फिर से एडिशनल पे चलते हैं। अभी भी ये कह रहा है the URL is 86 characters long, काफ़ी बड़ा यूआरएल अभी भी है। फिर से इसे और छोटा करना होगा, तो वापस चलते हैं इस विंडो पे, इस यूआरएल को हम और शॉर्टन करेंगे और छोटा करेंगे। तो सिंपली इसे रख देते हैं बॉडी लोशन। अभी देखते हैं कितना होता है ये, ठीक है। एक बार अपडेट करेंगे। नाउ अब आप देखो 62 आउट ऑफ 100 हो गया है ना। तो इस तरह से आप एक एक पॉइंट्स को यहाँ पे फिक्स करते चलोगे और आपका SEO स्कोर इंप्रूव होता जाएगा। यहाँ पे कह रहा है कुछ इमेजेस को भी आपको इंक्लूड करना होगा अपने पोस्ट में। अब इमेज कैसे इंक्लूड करते हैं, यहाँ पर एक काम करते हैं, जैसे कि टेबल ऑफ कंटेंट से पहले मैं एक इमेज इंसर्ट करवाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे एंटर पुश करूंगा। इसके बाद ये प्लस आएगा, इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखो इमेज विजेट आपको दिखाई देता है। सिंपल इस पे क्लिक करोगे और कोई भी एक रिलेवेंट इमेज आप अपने कंप्यूटर से यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। तो मैं इस वाली इमेज को अपलोड करूंगा। एक चीज़ का आपको और ध्यान देना है, जब आप इमेज अपलोड करते हो तो इसमें आपको ऑल्ट टैग भी लगाना होता है। अब ऑल्ट टैग कैसे मिलता है, पहले इस इमेज पे क्लिक करो, वापस सेटिंग्स में चलना होता है और यहाँ पर देखो जब हमने इमेज को सेलेक्ट किया है तो ये एक बॉक्स आ गया सेटिंग्स में ऑल्ट टेक्स्ट। तो यहां पर आप अपना फोकस कीवर्ड डाल सकते हो बॉडी लोशन, ठीक है। वापस स्कोर पे क्लिक करेंगे और एक बार इस पेज को अपडेट कर देते हैं। ऑलराइट, फिर से स्क्रॉल डाउन करेंगे, एडिशनल में वापस चलते हैं। तो भाई फोकस कीवर्ड इमेज में इसको मिल गया है, दैट्स नाइस। सो मैंने इस पूरे पोस्ट को ऑप्टिमाइज कर लिया है और ऑलमोस्ट अभी 84 आउट ऑफ 100 हमारा SEO स्कोर है। पहले 9 था, हमने काफ़ी हद तक इसको इंप्रूव किया है। छोटे मोटे और पॉइंट्स रह गए हैं, जैसे कि यहाँ पे अगर हम और भी वर्ड्स ऐड करेंगे इस पोस्ट में तो SEO स्कोर और इम्प्रूव हो जाएगा। तो बेसिकली ये सारे छोटे मोटे फिक्सेस आप खुद से कर लेना। ऑलराइट, सो इस तरह का पोस्ट हमने यहाँ पे पब्लिश कर दिया है। इसे एक बार फिर से अपडेट कर देते हैं और अभी राइट now अगर हम इसे फ्रंट एंड पे देखेंगे तो आप देखो यहाँ पे पोस्ट काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। ओके, एक चीज़ और है, मैंने यूआरएल भी छोटा किया था इसकी वजह से अब ये यूआरएल नॉट फाउंड आ गया, कोई बात नहीं है। हम फिर से एक बार इस पोस्ट को अपने फ्रंट पेज पे ओपन करेंगे, प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं and preview in new tab. Okay, so इस तरह की हमारी फ्रंट एंड पे पोस्ट ये दिखाई देती है। तो आप Chat GPT की हेल्प से काफ़ी कमाल का SEO friendly high quality content produce कर सकते हो और इस पोस्ट की रैंकिंग भी अच्छी खासी आ सकती है बिकॉज हमने जो कीवर्ड यहाँ पे चूज किया था वो बेसिकली गूगल के कीवर्ड प्लानर पे हम डाल के देखा था, उसकी सर्चेस काफ़ी अच्छी हैं, मंथली सर्च वॉल्यूम बढ़िया है। आप chat GPT, Google keyword planner और प्लेगरिज्म चेकर की हेल्प से एक high quality SEO friendly content create कर सकते हो। आई होप वीडियो आपके काम कर रहा होगा। अगर काम का था प्लीज लाइक जरूर कर दें और अगर आप चाहते हो कि आपके स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर हम कोई नेक्स्ट वीडियो बनाऊं, just let me know in the comment section और प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।